नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब हाई स्कूल में सौर ऊर्जा से चलेंगे टीवी, पंखे और बल्ब। आखिरकार थाने में हाजिर हुए Khan sir. Bihar में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी। कोरोना से जान गंवाने वालों के आश्रितों को मिलने वाले अनुदान को लेकर जारी हुई गाइडलाइन। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने Bihar के सभी शिक्षण संस्थानों को किया आगाह। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। अब हाई स्कूल में सौर ऊर्जा से चलेंगे टीवी, पंखे और बल्ब। जल जीवन हरियाली फेज दो के तहत जिले के 206 हाई स्कूल में सोलर प्लांट लगाने की योजना बनाई गई है। अब सभी हाई स्कूल में टीवी, पंखे, बल्ब, कंप्यूटर आदि तमाम उपकरण सौर ऊर्जा से चलने वाले हैं। हालांकि इस काम को Bihar सरकार चरणवार करने वाली है। पहले फेज में 15 प्रखंडों के एक एक स्कूल में इसे लगाया गया है। इससे 10 किलोमीटर बिजली स्कूल को मिल रही है। पहले चरण में सिर्फ एक नारायणपुर प्रखंड के नारायणपुर हाई स्कूल में कमजोर छत की वजह से इसे नहीं लगाया गया था। 206 हाई स्कूल में सोलर प्लांट लगाने के लिए agency Bihar renewal energy development authority को सरकार से निर्देश मिला है, लेकिन अभी हाई स्कूल में परीक्षा सेंटर होने की वजह से सर्वे नहीं हो रहा है। आखिरकार थाने में हाजिर हुए Khan sir. आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा को लेकर छात्रों का हंगामा कुछ दिनों पहले ही देखने को मिला था, जिसके बाद से ही एक शिक्षक जो लगातार सुर्खियों में बने हुए थे वो थे Khan sir, क्योंकि उन पर छात्रों को भड़काने का बड़ा आरोप लगा था। हालांकि वो जब से इस विरोध की शुरुआत हुई तब से तो गायब चल रहे थे, लेकिन बीते दिन मामले की गहनता को समझते हुए उन्होंने थाने में अपनी हाजिरी लगाई, जहां पुलिस ने उनसे पूछताछ की और नोटिस पर हस्ताक्षर करवाकर सारी हिदायतें दे दी हैं। जिसके बाद ही पुलिस ने Khan sir को सख्त हिदायत देते हुए कहा कि जब तक जांच पूरी नहीं हो जाती वो Bihar छोड़कर दूसरे राज्य में नहीं जा सकते हैं। इसके अलावा जांच में अपना सहयोग करने को कहा है। Khan sir ने भी पुलिस को अनुसंधान में पूर्ण सहयोग करने का आश्वासन दिया है। Bihar मद्य निषेध सिपाही भर्ती लिखित परीक्षा की डेट घोषित। Bihar मद्य निषेध सिपाही भर्ती लिखित परीक्षा को लेकर बीते दिन बड़ी जानकारी निकल करके सामने आई है, जिसके तहत मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन विभाग में सिपाही के पद पर बहाली के लिए 27 फरवरी की तारीख को जारी किया गया है। इसको लेकर केंद्रीय चयन पार्षद ने घोषणा भी कर दी है, जिसके साथ ही आज सुबह सुबह मद्य निषेध सिपाही के तीन सौ पैंसठ पदों के लिए दो लाख सतहत्तर हजार दो सौ अट्ठासी अभ्यर्थियों को ई प्रवेश पत्र भी जारी कर दिया गया है। चयन परिषद के मुताबिक मद्य निषेध सिपाही के तीन सौ पैंसठ पदों पर बहाली होनी है। लिखित परीक्षा का आयोजन 27 फरवरी को किया जाएगा। इसके लिए राज्य के अड़तीस जिलों में सात सौ इकतालीस केंद्र बनाए गए हैं। Bihar में अभी और ज्यादा गिरेगा पारा। Bihar में इस बार ठंड का आगमन तो देर से हुआ, लेकिन अब ठंड जाने का नाम ही नहीं ले रही है। आलम कुछ यूं है कि पटना सहित कई जिलों में बीती रात तो बूंदाबांदी हुई ही, साथ ही साथ अररिया और सीतामढ़ी में सबसे ठंडी रातें भी देखने को मिली। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से एक बार फिर से मौसम ने करवट बदली है। सूबे के उत्तर पश्चिमी भाग, दक्षिण मध्य भाग और दक्षिण पश्चिमी भाग के मौसम पर इसका असर देखा गया है। गुरुवार को इसका प्रभाव सूबे के दक्षिण पूर्व और दक्षिण मध्य भाग में दिखा। कुछ जगहों पर आंशिक बारिश होने का अनुमान है। हालांकि इस बार बादलों की उग्रता न के बराबर देखने को मिल सकती है और गरज तड़क के विशेष स्थिति बनती नहीं दिखाई दे रही है। मौसमविदों का अनुमान है कि शुक्रवार से बारिश की गतिविधियां बंद हो जाएंगी।
Bihar में बेकार बैठे हैं 400 से भी ज्यादा डिग्रीधारी specialist doctor. आमतौर पर जब कोई डॉक्टर पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री हासिल कर ले तो उनकी नौकरी में होने की बात लगभग तय मानी जाती है, लेकिन Bihar में स्थिति इसके ठीक उलट है। आलम कुछ यूं है कि Bihar में सरकारी मेडिकल कॉलेज से पोस्ट ग्रेजुएट हो चुके 450 डॉक्टर पिछले दो महीने से बेकार बैठे हैं। परीक्षा पास होने के दो महीने गुजर जाने के बाद भी इनकी तीन साल की अनिवार्य बॉन्ड पोस्टिंग नहीं की गई है। उनके सभी प्रमाण पत्र विभाग ने जमा कर लिए हैं, जिसके कारण ही वो ना तो निजी हॉस्पिटल में सेवाएं दे पा रहे हैं और ना ही निजी प्रैक्टिस कर पा रहे हैं। वहीं पीजी कोर्स की समयावधि खत्म होने के कारण छह महीने में उन्हें मानदेय भी नहीं मिल रहा है। स्वास्थ्य विभाग के अपर सचिव कौशल किशोर ने बताया है कि पीजी का परिणाम घोषित होने के बाद से बॉन्ड पोस्टिंग की प्रक्रिया चल रही है, हालांकि इसमें कुछ समय लग सकता है। Bihar में Corona के मामलों में उतार चढ़ाव जारी। Bihar भर में Corona के मामलों में उतार चढ़ाव की स्थिति जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में दो सौ इक्यासी मरीजों की पुष्टि हुई है। वहीं इस दौरान एक लाख उनचालीस हजार तीन सौ चौसठ कोविड टेस्ट भी किए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार बीते 24 घंटे में पहले से Corona संक्रमित रहे चार सौ अट्ठासी मरीज स्वस्थ भी हुए। राज्य में इसके साथ स्वस्थ होने वाले की दर अंठानवे दशमलव तीन शून्य प्रतिशत पर हो गई है। सक्रिय Corona मामलों की संख्या घटकर दो हजार के नीचे पहुंच गई है। अब यहां कुल एक हजार आठ सौ पंद्रह सक्रिय मामले हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार पटना में उनहत्तर संक्रमित मिले, अन्य जिलों में पचास से कम नए संक्रमित मिले। अरवल, कैमूर, खगड़िया और शिवहर में एक एक नए संक्रमित मिले हैं। जहानाबाद, लखीसराय, मुंगेर और शेखपुरा में एक भी रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आई है। BPSC में पिछले विज्ञापन से भरे जाएंगे न्यायिक सेवा के रिक्त पद। Bihar में न्यायिक सेवा परीक्षा की मेरिट लिस्ट को लेकर बीते दिन पटना हाईकोर्ट ने जरूरी दिशा निर्देश जारी किया है, जिसके तहत ही बीते दिन पटना हाईकोर्ट ने अपने एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा कि न्यायिक अफसरों की चल रही नियुक्ति प्रक्रिया अगर पूरी नहीं होती है तब राज्य सरकार की जिम्मेदारी होगी कि वो पिछली नियुक्ति प्रक्रिया के शेष रिक्त पदों को उसी प्रक्रिया में तैयार हुए उन अभ्यर्थियों की मेधाक्रम में चुनकर भरे जो कट ऑफ अंक से नीचे होने के कारण नियुक्ति नहीं नियुक्त नहीं हो पाए हैं। हालांकि इस दौरान पटना हाईकोर्ट ने यह भी साफ कर दिया है कि पटना हाईकोर्ट प्रशासन मेधा सूची में जो भी सफल हुए हैं लेकिन जिनकी नियुक्ति नहीं हुई है उन सफल उम्मीदवारों के लिए कोई पूरक मेधा सूची बनाने का कोई प्रावधान न्यायिक अफसरों की नियुक्ति नियमों में था ही नहीं। चौबीस घंटे में फैसला सुनाकर रिकॉर्ड बनाने वाले जज सस्पेंड। अपने फैसले से नया रिकॉर्ड बनाने वाले जज को बीते दिन सस्पेंड कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि हाल ही में हाईकोर्ट ने खगड़िया फैमिली कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश राजकुमार द्वितीय, मधुबनी के एडीजे ईश्वर तुल्ला, कटिहार के सचिव डीएलएसए विपुल सिन्हा, बांका के एडीजे चंदा मोहन झा, पटना बाढ़ के एडीजे शत्रुघ्न सिन्हा, सासाराम रोहतास के एडीजे परिमल कुमार मोहित और मुजफ्फरपुर के उप न्यायाधीश सह एजी एसीजेएम सतीश चंद्र के खिलाफ एक्शन लिया था, जिसके तहत ही इन सभी को अगले आदेश तक न्यायिक और प्रशासनिक शक्तियों से मुक्त कर दिया गया है। वहीं इसी सूची में पटना हाईकोर्ट की इस कार्रवाई के दायरे में अररिया पॉक्सो कोर्ट के जज शशिकांत रॉय भी आए हैं, जिनको निलंबित कर दिया गया है।
Corona से जान गंवाने वालों के आश्रितों को मिलने वाले अनुदान को लेकर जारी हुई गाइडलाइन। Bihar में Corona से जान गंवाने वालों के आश्रितों को मिलने वाले अनुदान को लेकर के बीते दिन आपदा प्रबंधन विभाग ने नया गाइडलाइन जारी किया है, जिसके तहत राज्य भर में Corona से होने वाली मौत के बाद अनुग्रह अनुदान में बदलाव किया गया है। इसके बाद अगर इस बीमारी से किसी की मौत कहीं और यानी कि किसी अन्य जिले में हुई, तब भी उनके परिजनों को अनुग्रह अनुदान उनके मूल निवासी वाले जिलों में ही दिया जाएगा। अनुदान देने में आ रही परेशानियों को देखते हुए आपदा प्रबंधन विभाग ने इसको लेकर सभी डीएम को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। विभाग के मुताबिक अधिकतर Corona पीड़ितों का उपचार मूल निवास स्थान से हटकर दूसरे जिलों में हो रहा है। इसके साथ ही अनुग्रह अनुदान का भुगतान सुनिश्चित करने के लिए विभाग ने पुराने आदेश का हवाला भी दिया है। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने Bihar के सभी शिक्षण संस्थानों को किया आगाह। राज्य के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने हाल ही में राष्ट्रीय उच्च शिक्षा सर्वे को लेकर Bihar के संस्थान की सुस्ती को लेकर चिंता जताई है। साथ ही साथ उन्होंने इसको लेकर सभी शिक्षण संस्थानों को आगाह भी कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि देश में उच्च शिक्षा सर्वे का काम चल रहा है। इस सर्वे में जो विश्वविद्यालय और महाविद्यालय शामिल होंगे उन्हें नैक ग्रेड मिलेगा और इसी ग्रेड के आधार पर अनुदान मिलेगा। लेकिन Bihar के शैक्षणिक संस्थान में इसको लेकर तैयारियां सुस्त है। ऐसे ही हालात रही तो इनका मूल्यांकन में पिछड़ना भी तय माना जा रहा है। इसके सामने आर्थिक दुश्वारियां भी और बढ़ती चले जाने का अनुमान है। यही कारण है कि शिक्षा मंत्री ने All India Survey on Higher Education के पोर्टल पर सभी यूनिवर्सिटी और कॉलेज अपने संबंधित विभिन्न प्रकार के आंकड़े अपलोड करने का निर्देश जारी कर दिया है। Bihar में 300 कृषि कार्यालय को बंद करने जा रही है सरकार। Bihar सरकार ने 300 पंचायत कृषि कार्यालय बंद करने का निर्णय लिया है। इस पर कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह की मुहर लग गई है। मिली जानकारी के अनुसार अब मुख्यमंत्री की तरफ से अंतिम निर्णय का आदेश बाकी है। कृषि विभाग का मानना है कि वर्तमान में जिन 300 से अधिक पंचायतों को शहरी क्षेत्र में शामिल किया गया है, उनमें बड़े भूभाग पर अभी खेती हो रही है। किसानों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए कृषि समन्वयकों और किसान सलाहकारों की सेवा अभी जारी रहेगी। आगे जरूरत के अनुसार उपयोगिता को ध्यान में रखते हुए विभाग निर्णय लेगा। ज्ञात हो कृषि समन्वयकों और किसान सलाहकारों की खाद की कालाबाजारी में संलिप्तता की शिकायत पंचायतों से लगातार आ रही है। यही कारण है कि Bihar सरकार अब इस पर रोक लगाने को लेकर के कदम बढ़ा रही है। पीएम मोदी ने कर दी तारीफ, तब भी नाखुश है JDU. बीते दिन ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Bihar के मुखिया नीतीश कुमार को समाजवादी सिद्धांतों का आदर्श बताया था, जिससे JDU ने उनका आभार तो जताया ही, लेकिन JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने पीएम मोदी का आभार जताने के साथ साथ विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग भी उठाई। इसको लेकर आज ही उन्होंने पीएम मोदी द्वारा नीतीश कुमार की सराहना करने वाला वीडियो शेयर किया, जिसमें वो कहते दिखाई दे रहे हैं कि आज समाजवाद परिवारवाद बन चुका है। इसी दौरान पीएम मोदी Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम लेकर कहते हैं कि हमारे साथ ही नीतीश कुमार सच्चे समाजवाद है, उनके परिवार का कोई व्यक्ति राजनीति में है ही नहीं। रेल परीक्षा की समस्याओं को लेकर रेल मंत्री से मिले सुशील मोदी। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव से बीते दिन रेलवे परीक्षा की समस्याओं को लेकर मुलाकात की और कहा कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की परीक्षा हेतु मेडिकल स्टैंडर्ड 2019 का ही बरकरार रखा जाए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि रिक्तियों की डेढ़ गुना संख्या में परीक्षार्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए बुलाया जाए और दो के बाद निर्गत ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को भी स्वीकार किया जाए। इस दौरान मोदी ने केंद्रीय मंत्री को बताया कि सात वर्गों में मेडिकल स्टैंडर्ड को तीन साल के बाद अचानक 2022 में बदल दिया गया। उसी प्रकार 2019 में डेढ़ गुना छात्रों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बुलाए जाने का प्रावधान को अचानक बदलकर तीन साल बाद रिक्त पदों के बराबर कर दिया गया था। CBSE की टर्म दो परीक्षा होगी इस दिन से। CBSE से बोर्ड की परीक्षा दे रहे अभ्यर्थियों के लिए अहम सूचना। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने बीते दिन टर्म टू की परीक्षा की तारीख की घोषणा कर दी है। इसको लेकर बोर्ड की तरफ से जारी अधिसूचना के मुताबिक 26 अप्रैल से दूसरे टर्म की परीक्षा शुरू होगी। वहीं CBSE जल्द ही टर्म वन का रिजल्ट भी जारी करेगा, जो उसके आधिकारिक लिंक CBSE dot G O V dot I N और C B S E results dot N I C dot I N पर उपलब्ध होगा। इसको लेकर बोर्ड की तरफ से अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। साथ ही कहा गया है कि सभी हितधारकों से बात कर यह अंतिम निर्णय ले लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि देश में कोविड 19 की स्थिति के मद्देनजर दूसरे सेशन की बोर्ड परीक्षा केवल ऑफलाइन माध्यम से आयोजित करने का फैसला किया गया है। टर्म टू परीक्षा में छात्र ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों प्रकार के प्रश्नों का उत्तर देंगे। टीम इंडिया को खल रही है स्टार खिलाड़ी की कमी। दिग्गज सुनील गावस्कर ने टीम इंडिया को निचले क्रम में रविंद्र जडेजा की कमी होने की बात कही है। इसको लेकर उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि भारत के पूर्व कप्तान ने कहा कि यह स्टार ऑलराउंडर रन बनाने के साथ साथ विकेट लेता है और फील्डिंग भी शानदार करता है, लेकिन दुर्भाग्य से वो टीम में नहीं है। ईमानदारी से कहूं कि मैं ऋषभ पंत को ओपनर के तौर पर देखकर हैरान था। मैंने हमेशा महसूस किया है कि वो शायद छह या सातवें स्थान पर बेहतर हो सकते हैं। ये इस बात पर निर्भर करता है कि टीम कैसे चल रही है। वो फिनिशर होने चाहिए। मुझे लगता है कि राहुल सलामी बल्लेबाज के रूप में रोहित के साथ उतरने चाहिए थे और सूर्य कुमार यादव को चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करनी चाहिए। मत भूलिए कि टीम इंडिया को सातवें नंबर पर रविंद्र जडेजा की कमी को महसूस करते हुए देखा गया था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मिथुन कुमार, कृष्ण कुमार यादव, नुनू कुमार, प्रिया यादव, अमन कुमार देव, शशि भूषण, शंकर मुखिया, ओमकार सिंह, मिथुन कुमार पंडित, गजेंद्र सिंह, वैद्यनाथ ठाकुर, रोशन कुमार, ओमकार सिंह, परवेज आलम, धीरेन्द्र ठाकुर। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोरोना की तीसरी लहर के रोकथाम में Bihar सरकार की तरफ से उठाए गए कदम से आप संतुष्ट हैं या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।